Hello friends, welcome back to my youtube channel Lets Learn PSIR. So friends, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे, बहुत ही मस्त होंगे और काफ़ी बेहतरीन तरीके से अपने पढ़ाई को कंटिन्यू कर रहे होंगे। सो फ्रेंड्स, हम लोगों ने स्टार्ट किया था Jean bodin को पढ़ना, उनके बारे में समझना, जिसमें कि हम लोगों ने अभी तक उनके बायोग्राफी के साथ साथ उनके स्टेट वाले पार्ट को भी काफ़ी अच्छे तरीके से कवर कर लिया। और आज हम लोग करने जा रहे हैं इनके one of the very best concept on absolute sovereignty. So friends, be energetic and let's get started. तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं हम लोग Jean bodin on absolute sovereignty को समझना उनके दिए गए एक प्यारे से कोट के साथ। Sovereignty cannot be divided and it is indivisible because the sovereign authority is one. Friends, ये जो कोट आप देख रहे हैं ये Jean bodin के work the six book of the Commonwealth से लिया गया है, ठीक है, जिसके माध्यम से वो बताना चाहते हैं, समझाना चाहते हैं कि जो सॉवरेनिटी होती है, जो संप्रभुता होती है, उसे कहीं भी बांटा नहीं जा सकता है, उसे कहीं भी डिवाइड नहीं किया जा सकता है, क्योंकि वो इंडिविजुअल होता है, ठीक है, उसे कहीं भी बांटा जा ही नहीं सकता है, ठीक है। और ये कैसा, ऐसा क्यों होगा? तो वो जो सॉवरेन है, ठीक है, जो सॉवरेन अथॉरिटी है वो किसी एक के पास होती है, ठीक है, उसका अधिकार हर किसी को नहीं होता है, उसका पावर किसी एक के पास ही होता है, वो स्टेट के पास होगा, ठीक है। और स्टेट के थ्रू उस पावर को रन कौन करेगा? तो वहाँ का राजा यानी कि वहाँ का प्रिंस उसे रन करेगा, और ये पावर सिर्फ उसी के पास ही होती है। Got it? तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और जैसा कि हम लोगों ने पहले डिसाइड किया था कि हम लोग इस सीरीज को टोटल सिक्स पार्ट में कवर करने वाले हैं, जिसमें कि हम लोगों ने अभी तक इनके फर्स्ट पार्ट आने की Introduction of Jean bodin और सेकंड पार्ट आने की Jean bodin on state को काफी अच्छे तरीके से कवर कर लिया, हर एक चीजों को काफी बारीकी से समझा। अगर आप लोगों ने पिछले वीडियोस को अभी तक नहीं देखा तो जाकर के आप लोग पहले पिछले वीडियोस को देख ले ताकि आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट समझने में और भी ज़्यादा आसानी हो और सारी डॉट्स को आप लोग इजीली कनेक्ट कर पाओ, ठीक है फ्रेंड्स। आने वाली वीडियो में हम लोग देखेंगे कि Jean bodin लॉ के बारे में क्या कहते हैं, Jean bodin का प्राइवेट प्रॉपर्टी को लेकर के क्या कॉन्सेप्ट है, टैक्सेशन को लेकर के क्या कॉन्सेप्ट है, और लास्ट वीडियोस में हम लोग इनके क्रिटिसिज्म वाले पार्ट को भी देखेंगे कि आखिर इनके कॉन्सेप्ट को किस तरीके से क्रिटिसाइज किया गया, किन आर्ग्यूमेंट के साथ क्रिटिसाइज किया गया। Got it? तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और हम लोग स्टार्ट करते हैं समझना कि कॉन्सेप्ट ऑफ सॉवरेनिटी क्या है Jean bodin के अकॉर्डिंग। तो फ्रेंड्स देखिए, हम लोगों को पहले ये समझना पड़ेगा कि सॉवरेनिटी होता क्या है, ठीक है। देखिए, तो सॉवरेनिटी का मतलब क्या होता है? संप्रभुता, ठीक है, जो सुप्रीम हो, ठीक है, वो खुद में संप्रभु हो, ठीक है, खुद में वो सुप्रीम हो, उसके ऊपर कोई भी और अदर पावर मतलब एग्जिस्ट ना करता हो, ठीक है, उसके ऊपर और भी कोई मतलब कि उसको लिमिट करने के लिए नहीं हो, ठीक है, वो अपना डिसीजन सारा खुद वो ले सकता है, ठीक है। सॉवरेनिटी जो होता है वो एब्सोल्यूट होता है, वो अल्टीमेट पावर होता है स्टेट का, ठीक है, उसके ऊपर कोई भी लीगल रिस्ट्रिक्शन उसके ऊपर नहीं लगाया जा सकता है, उसको कोई भी मतलब कि, अ, मतलब होता है ना कि उसको ऊपर कोई भी मतलब निरंकुश उसको नहीं लगाया जा सकता है, कोई भी उसे दबाया नहीं जा सकता है। वो अपने स्टेट में सबसे सुप्रीम होगा, वो जो डिसीजन लेगा वो फाइनल डिसीजन माना जाएगा, क्योंकि वो एब्सोल्यूट है, वो कंप्लीट है, ठीक है, अपने स्टेट के लिए वो सुप्रीम है, ठीक है। और इसी प्रकार फ्रेंड्स, Jean bodin क्या डिफाइन करते हैं सॉवरेनिटी को लेकर के, तो वो भी इस बात को क्या कहते हैं कि जो सॉवरेनिटी है वो एब्सोल्यूट है, वो, वो परपेचुअल पावर स्टेट का, ठीक है। उनके अकॉर्डिंग क्या मतलब हुआ, तो वो ये कहते हैं कि जो अस-, जो सॉवरेनिटी होती है ना वो मतलब कि एब्सोल्यूट है, वो कंप्लीट है, उसके ऊपर कोई भी और अदर पावर नहीं है कि जो उसको रोक सके, जो उसको डिसीजन लेने से मना कर सके, ठीक है। और वो ये क्या कहते हैं कि वो जो रूलर होगा वहाँ पे, जो स्टेट को रन कर रहा होगा, वो कोई भी रूल बना सकता है, कोई भी रूल इम्प्लीमेंट कर सकता है, ठीक है। उसके ऊपर कोई भी लिमिटेशन नहीं होगा जहाँ पे सुप्रीम होगा, जहाँ पे सुप्रीमेसी का मतलब कि एग्जिस्ट करता हो, जहाँ पे सॉवरेनिटी को एग्जिस्ट करता हो स्टेट में, ठीक है, उसके ऊपर कोई भी नहीं होगा, वो अपने आप में सुप्रीम है, वो अपने आप में संप्रभु है, ठीक है। और इसीलिए वो कुछ भी डिसीजन बना सकता है और इम्प्लीमेंट भी कर सकता है, ठीक है। और साथ साथ फ्रेंड्स वो ये भी कहते हैं कि जो सॉवरेनिटी होता है वो इंडिविजुअल होता है, ठीक है, वो उसे आप किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते कि आधा एक काम करो, आधा डिवीजन तुम कर लो हमसे और आधा तुम रख लो शेयर, आधा हम रख लेंगे, ऐसा नहीं होता है। जो सॉवरेनिटी होती है वो किसी एक के पास होगा, यानी कि स्टेट के पास होगा, और स्टेट के थ्रू उसे वहाँ का जो राजा होगा वो रन करेगा, ठीक है। अगर मान लीजिए कभी राजा चेंज होता है तो जो राजा वहाँ पहले था उसका पावर खत्म हो जाएगा कंप्लीट तरीके से, और जो नया राजा बनेगा, जो नया प्रिंस आएगा, वो सारा पावर को रन करेगा कौन, अन्य जो नया गवर्नमेंट रहेगा, जो नया पावर रहेगा, ठीक है। और ऐसा क्यों होगा, क्योंकि पावर उसके पास नहीं है, पावर स्टेट के पास है और स्टेट के थ्रू वो रन कर रहा है। और इसीलिए वो क्या कहते हैं कि इसे कभी भी कोई बांट नहीं सकता है, कोई शेयर नहीं कर सकता है, कोई डिवाइड नहीं कर सकता है। जो वहाँ का स्टेट का राजा रहेगा, जो प्रिंस रहेगा, वही सुप्रीम होगा, वही सॉवरेनिटी को फॉलो करेगा, उसी के पास सॉवरेन पावर होगा, अल्टीमेट पावर होगा, ठीक है। मतलब एट the last उसी पे सारा डिसीजन निर्भर करता है कि वो जो कहेगा वही सही होगा। Got it. तो फ्रेंड्स अब देखिए हम लोगों को आगे Jean bodin ये भी कहते हुए दिखते हैं कि जो सॉवरेन है ना वो फर्स्ट सिस्टमैटिक थ्योरी है, ठीक है, सॉवरेनिटी का। जो Jean bodin पहले ऐसे थिंकर हुए जिन्होंने सॉवरेनिटी को काफी अच्छे तरीके से एकदम सिस्टमैटिक वे में उसे बताया कि सॉवरेनिटी जो है वो कैसे सही है और कैसे वो स्टेट के लिए मतलब कि इंपॉर्टेंस है, रेलिवेंस रखता है, ठीक है। इस चीज को बताने वाले काफी सिस्टमैटिक थ्योरी देकर के उन्होंने समझाया था सॉवरेनिटी के बारे में। और ये पहले थिंकर कौन है, तो पहले स्कॉलर Jean bodin है। Got it. वहीं पे फ्रेंड्स देखिए Jean bodin हम लोगों को ये भी कहते हुए दिखते हैं कि जो सॉवरेनिटी होगी वो लीगल भी होगी, ठीक है। वहाँ पे लीगैलिटी का भी मतलब कि रेलेवेंस होगा, वहाँ पे लीगैलिटी भी प्रिवेल करेगी, लॉ भी प्रिवेल करेगा। साथ ही साथ वो ये भी क्या कहते हैं कि जो सॉवरेनिटी होगी वो मोनेस्टिक थ्योरी पे बेस्ड होगी। तो देखिए फ्रेंड्स मोनेस्टिक थ्योरी कहने का मतलब क्या हुआ, देखिए सॉवरेनिटी जो होता है ना वो दो तरीके का होता है, एक मोनेस्टिक होता है और दूसरा प्लुरलिस्टिक होता है, ठीक है। मोनेस्टिक कहने का मतलब क्या हुआ, जहाँ पे सॉवरेनिटी किसी एक के पास लाइज कर रहा है, ठीक है, किसी मोनो यानी कि किसी एक लोग के पास ही लाइज कर रहा है। लेकिन वहाँ पे मान लीजिए सॉवरेनिटी जो पावर होगा वो कुछ लोगों के बीच में होगा, ठीक है, कि ये मतलब कुछ लोगों के साथ वो अपने पावर को डिवाइड करना चाहता है, तो वो प्लुरलिस्टिक फॉर्म ऑफ सॉवरेनिटी होगा, ठीक है। तो ये क्या कहते हैं कि जो स्टेट है ना वहाँ पे लीगैलिटी होना चाहिए, वहाँ पे लॉ होना चाहिए, नॉर्म्स होने चाहिए, ठीक है। और साथ ही साथ वहाँ पे मोनेस्टिक थ्योरी होना चाहिए सॉवरेनिटी का, किसी एक के पास पावर होना चाहिए, यानी कि स्टेट के पास पावर होना चाहिए, ठीक है। और इसीलिए bodin ये कहते हैं कि जो सॉवरेनिटी होगा वो सुप्रीम पावर होगा स्टेट का सिटीजन के ऊपर, ठीक है। वहाँ के जो रहने वाले जो सिटीजन होंगे, जो नागरिक होगा, वहाँ पे जो पीपल होंगे उसके ऊपर वो एक सॉवरेन पावर रखता होगा और वो अनरिस्ट्रेंड होगा, लॉ के द्वारा वो बाधित नहीं होगा, ठीक है। जो वहाँ का जो मतलब कि जो सुप्रीमेसी पावर को रखता होगा वहाँ का रूलर, वो लॉ के अधीन नहीं होगा, वो लॉ उसको रिस्ट्रेन नहीं कर सकती, उसे दबाव नहीं डाल सकते उसके ऊपर, ठीक है। वो लॉ को बना सकता है लेकिन लॉ को वो मानने के लिए बाध्य हो जाएगा, ठीक है। ये कंपलसरी नहीं है, ठीक है। जो वहाँ का राजा होगा, जो वहाँ का प्रिंस होगा, वो अपने अकॉर्डिंग एक्ट कर सकता है। उसे लगता है कि नहीं, अगर इससे आगे बढ़ करके हम लोग स्टेट के लिए कुछ एक्स्ट्रा कर सकते हैं, कुछ अच्छा कर सकते हैं, तो बिल्कुल भी ये देखेगा नहीं कि वो लॉ अलाउ कर रहा है कि नहीं अलाउ कर रहा है। वो उसे अगर अपनी लगे कि नहीं ये जरूरी है तो वो उसे फॉलो करेगा। और इसीलिए फ्रेंड्स हम लोग को bodin ये आर्ग्यूमेंट देते हुए देखते हैं सॉवरेनिटी के मतलब सॉवरेनिटी के लिए कि देखिए चाहे मोनार्की हो या कोई भी अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हो, वहाँ डेमोक्रेसी आ जाए, एरिस्टोक्रेसी आ जाए, टिरेनिकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट आ जाए, कहीं भी किसी भी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जो सबसे हाईएस्ट अथॉरिटी होगा स्टेट के अंदर, ठीक है, वो सॉवरेनिटी होगा, ठीक है। और जो सॉवरेनिटी होगा वही अल्टीमेट लॉ होगा, ठीक है, वही अल्टीमेट पावर होगा और वो बाउंड नहीं होगा, ठीक है, किसी लॉ के लिए बाउंड नहीं होगा जो बनाएगा, ठीक है। यानी कि जो प्रिंस उसे बना रहा है वो उस पर बाउंड नहीं होगा जो वो क्रिएट कर रहा है। Got it. तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि Jean bodin sovereignty के बारे में और क्या-क्या बातें कहते हैं, ठीक है। देखिए जो Jean bodin है वो सॉवरेनिटी के कैरेक्टरिस्टिक्स को डिफाइन करते हैं इस तरीके से कि जो स्टेट का कैरेक्टरिस्टिक्स होता है वो ये बोलते हैं कि जो स्टेट होता है वहाँ पे अगर जब तक सॉवरेनिटी नहीं होगी ना, जब तक सॉवरेन अथॉरिटी नहीं होगा, तब तक वो कभी भी एक अच्छा एक ट्रू स्टेटहुड हो ही नहीं सकता है, ठीक है। उसे राज्य का दर्जा कभी मिल ही नहीं सकता है जहाँ पे स्टेटहुड, जहाँ पे सॉवरेनिटी ना हो, क्योंकि उनका मानना है कि स्टेट वही होगा जहाँ पे सॉवरेन पावर एग्जिस्ट कर रहा होगा, ठीक है। कोई भी स्टेट एग्जिस्ट करता है तो वो सॉवरेन के पावर, सॉवरेन पावर के ऊपर डिपेंड होकर के ही एग्जिस्ट कर सकता है। ये मानना किसका है? ये मानना Jean bodin का है, ठीक है। तो फ्रेंड्स और नेक्स्ट वीडियो हम लोगों को ये भी देखते हुए, मतलब ये भी कहते हुए Jean bodin दिखते हैं कि जो सॉवरेनिटी है ना उसका जो इम्पैक्ट है वो दोनों तरीके से होता है, वो इंटरनल अफेयर के लिए भी हो सकता है और साथ ही साथ वो एक्सटर्नल अफेयर के लिए भी हो सकता है, ठीक है। तो एक्सटर्नल अफेयर के लिए कैसे होगा, तो मान लीजिए वो क्या होगा कि अपने पूरे पॉलिटिकल पावर को, जितना भी पॉलिटिकल पावर होगा प्रिंस के पास, वो उसे एक्सरसाइज कर सकता है, ठीक है। किस चीज़ के लिए, तो वार को कंडक्ट करने के लिए। मान लीजिए उसे लगता है कि नहीं वार नीड है, स्टेट का जरूरी है, मतलब वार अपने टेरिटरी को एक्सटेंड करने के लिए या खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए वार जरूरी है, तो उसे वो करेगा, ठीक है। एक्सटर्नल डिसीजन भी वो लेगा और साथ ही साथ मान लीजिए उसे इंटरनेशनल रिलेशन में किसी के साथ दोस्ती करनी है, ठीक है, किसी के साथ मित्रता का संबंध बनाना है, किसी के साथ दुश्मनी बनाना है, तो कुछ भी तरीका का जो भी इंटरनेशनल रिलेशन होगा, जो भी फॉरेन अफेयर होगा, उसे वो ले सकता है अपने will power से, ठीक है। क्योंकि ये एक्सटर्नल अफेयर को भी मतलब अलाउ करते हैं कि जो सॉवरेनिटी होगी वो ना वो सिर्फ इंटरनल अफेयर नहीं बल्कि वो एक्सटर्नल अफेयर में भी काम करेगी, ठीक है। और फ्रेंड्स देखिए नेक्स्ट पॉइंट में हम लोगों को ये कहते हुए दिखते हैं Jean bodin की, देखिए जो सॉवरेनिटी होता है ना वो कभी किसी लीगल लिमिटेशन के अंतर्गत नहीं आएगा, वो किसी लीगल लिमिटेशन के दायरे में नहीं आता है, ठीक है। क्यों ऐसा क्यों होगा? तो देखिए वो क्या कहते हैं कि जो सॉवरेनिटी होगा, जो सॉवरेन पावर को वो मतलब कि उसके पास होगा, प्रिंस के पास, वो अपने स्टेट के इंटरेस्ट के लिए वो यूज करेगा, ठीक है। अगर उसे लगता है कि नहीं इसे लीगल मतलब इस लॉयल्टी को, इस लीगैलिटी को तोड़ करके वो अपने स्टेट के हित में कोई बड़ा डिसीजन लेना चाहता है, ले सकता है, तो वो कभी नहीं सोचेगा दोबारा लॉ के बारे में, वो इस डिसीजन को लेगा। क्योंकि क्या कहते हैं Jean bodin की कभी भी आप उनके डिसीजन को, जो प्रिंस होगा, जो राजा होगा, उनके डिसीजन को आप कभी भी जज नहीं कर सकते, कंस्ट्रेंट नहीं कर सकते हैं लॉ के द्वारा, ठीक है। कि आप लॉ के बारे में सोच करके उस चीज़ को कभी भी जज नहीं कर सकते हैं कि वो जो कर रहा है वो सही कर रहा है कि नहीं कर रहा, वो लीगल के मतलब लीगल के डोमेन में, लॉ के डोमेन में वो आ रहा है कि नहीं आ रहा, आप उस चीज़ को नहीं देखेंगे कभी भी। बशर्ते ये कि उनका जो भी एक्ट होगा, जो भी कंडक्ट होगा प्रिंस का, वो स्टेट के हित में होगा, वो स्टेट के इंटरेस्ट के लिए होगा। नेक्स्ट पॉइंट में फ्रेंड्स हम लोगों को जो मतलब bodin आर्गुमेंट करते हुए दिखते हैं सॉवरेनिटी के लिए कि ये इनएलिएबल है। इसका मतलब क्या हुआ, ये कभी भी ट्रांसफर नहीं किया सकता है, ठीक है। ये किसी भी सरेंडर्ड नहीं कह सकता है कि आप किसी अदर अथॉरिटी को ट्रांसफर नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इसीलिए वो क्या कहते हैं कि जो सॉवरेनिटी होता है वो इनएलिएबल होता है, ठीक है। उसे किसी को आप दे नहीं सकते हैं, वो स्टेट के रूलर के पास ही होता है, वो गवर्निंग बॉडी के पास ही होता है, ठीक है। जो मान लीजिए वहाँ का स्टेट रूलर आज कोई और है, कल कोई और होगा, ठीक है, वहाँ का रूलर, तो वो रूलर पावरफुल नहीं है, वो स्टेट पावरफुल है और स्टेट के पावर को वहाँ का रूलर रन कर रहा है। कभी वो रूलर हट जाता है, कोई नया रूलर आता है, तो जो पहले का जो रूलर होगा जो हट गया है वो अब नॉर्मल इंसान हो जाएगा, लेकिन जो दूसरा रूलर जो नॉर्मल इंसान था अब जाकर के वो रूलर बन रहा है वहाँ का, तो सारा पावर, अब सारा सॉवरेनिटी जो होगा पावर उसका, वो उस नए रूलर के पास आ जाएगा, ठीक है। इसीलिए क्या कहते हैं कि ये इनएलिबल है, ट्रांसफर नहीं किया जा सकता है, ये स्टेट के पास ही रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि Jean bodin और क्या-क्या और बातें कहते हैं सॉवरेनिटी को लेकर के, ठीक है। तो फ्रेंड देखिए Jean bodin हम लोगों को ये बताते हुए देखते हैं कि जो सॉवरेनिटी है ना, वहाँ पे उसी रिलीजियस मैटर में भी उसका मतलब कि अथॉरिटी होना चाहिए स्टेट के अंतर्गत, ठीक है। और ये बात हम लोगों को क्या दिखाता है, तो ये बात मतलब इस जो Jean bodin का ये जो कॉन्सेप्ट है, ये जो स्टेटमेंट है, ये रिफ्लेक्ट करता है उस पीरियड को, उस दौर को, जहाँ पे हम लोग को ये बताता है कि उस टाइम रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट काफ़ी ज़्यादा चलते थे उस दौर में, ठीक है। वहाँ जहाँ पे रिलीजन मतलब कि वॉर ऑफ रिलीजन चल रहे थे, कहाँ पे, फ्रांस में, ठीक है। तो ये बात हम लोगों को, ये स्टेटमेंट अपने आप में उस बात का रिफ्लेक्शन देती है कि वहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा वॉर चल रहे थे रिलीजियस को लेकर के। इसीलिए bodin ये कहते हुए दिखते हैं कि जो सॉरेन पावर होगा वहाँ का स्टेट का, ठीक है, वो रिलीजियस अथॉरिटी को भी अपने अंतर्गत ले सकता है, अंतर्गत उसे रखने का पावर होगा।
और इसीलिए फ्रेंड्स Jean bodin क्या कहते हैं कि sovereignty as essential for maintaining order and stability within all state, ठीक है। वहाँ पे आप किसी भी स्टेट में मतलब अच्छे तरीके से मेंटेन करने के लिए वहाँ पे ऑर्डर को, ठीक है, लॉ एंड ऑर्डर को वहाँ से मेंटेन करने के लिए, स्टेबिलिटी बनाए रखने के लिए सॉवरेनिटी काफ़ी ज़्यादा एसेंशियल है, संप्रभुता काफ़ी ज़्यादा एसेंशियल है। क्योंकि वो क्या चाहते, क्या मानते थे वो, उनका बिलीव था कि देखिए अगर कोई स्ट्रॉन्ग सॉवरेन अथॉरिटी रहेगा ना तो वो काफ़ी ज़्यादा नेसेसरी है, इसलिए ताकि वो केओस को आने वहाँ पे कोई भी अननेसेसरी चीज़ों को वो प्रिटेंड कर सके, उस चीज़ से बचा सके वहाँ पे सिविल स्ट्राइफ होने से, ठीक है। वहाँ पे कोई भी मतलब लड़ाई होने से, कोई भी नॉर्मल जो होता है ना स्टेट के बीच में लड़ाई हो रहा है, वो सिविल स्ट्राइफ से बचा सकता है, ठीक है। वो किसी भी तरीके के केओस से, किसी भी तरीके के वो वॉर से वो बचा सकता है, ठीक है। कब ये पॉसिबल होगा? जब वहाँ पे सॉवरेन अथॉरिटी पहले से रन कर रहा होगा, सॉवरेन अथॉरिटी पहले से प्रिवेल कर रहा होगा, ठीक है। कभी कभी क्या होता है फ्रेंड, देखिए जो, जो bodin का जो आइडिया है ना सॉवरेनिटी को लेकर के, उसे बोला माना जाता है कि वो एब्सोल्यूट मोनार्की का बात करते हैं, वो हमेशा वो एब्सोल्यूट मोनार्की को मतलब कि प्रमोट करते हुए दिखते हैं, ठीक है, उसके बारे में वो बात करते हुए दिखते हैं, ठीक है। लेकिन साथ ही साथ फ्रेंड्स हम लोग को ये भी दिखता है कि वो ये भी कहते हैं कि ना कि जो सॉवरेनिटी है वो सिर्फ मोनार्की तक ही सीमित नहीं है, ठीक है, वो सिर्फ मोनार्की फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के साथ ही सीमित नहीं है, वो अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के साथ भी इसे फॉलो कर सकता है, ठीक है, सॉवरेनिटी को वो लागू कर सकता है। लेकिन उसका मेन मोटिव क्या होना चाहिए, तो मेन मोटिव उसका ये होना चाहिए कि वो स्टेट के लिए काम करे, ठीक है, वो वहाँ पे सुप्रीम अथॉरिटी रहे लेकिन वो स्टेट के लिए काम करे, ठीक है। वो लोग जब तक खुद के हित में काम नहीं कर रहा है तब तक वो हर चीज़ सही है जिसके बारे में आप बात कर रहे हो, चाहे वो किसी भी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्यों ना रहे, ठीक है। अगर वो स्टेट के हित के लिए काम कर रहा है तो वो चीज़ सही है फिर। इसीलिए फ्रेंड्स हम लोग को bodin ये भी कहते हुए दिखते हैं कि the sovereign power should be exercised for the public good and the benefit of the state. The sovereign decision and action should be aimed at promoting the wellbeing and prosperity of the people, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग को साफ साफ पता चलता है कि जो Jean bodin है वो ये कहते हैं कि जो सॉवरेन पावर होगा उसे आप अपने लिए नहीं उसको यूज करेंगे, तो आप उसे पब्लिक गुड के लिए यूज करेंगे, ठीक है, उसे आप सामान्य जन के हित के लिए यूज करेंगे, ठीक है, उनके बेनिफिट के लिए यूज करेंगे, उनके वेलफेयर के लिए यूज करेंगे, ताकि आप उनके साथ साथ आप स्टेट का भी वेलफेयर कर सको, ठीक है। जो उनका डिसीजन होगा, ठीक है, जितने भी सॉवरेन डिसीजन लिए जाएंगे किसके द्वारा, प्रिंस के द्वारा, जितने भी उसका एक्शन होगा उसका मेन एम क्या होगा कि वो किसी के वहाँ पे रहने वाले सिटीजन के लाइफ को, वहाँ के वेलबींग को प्रमोट कर सके, उसे बढ़ावा दे सके, ठीक है, वहाँ के जो पीपल है उसके लाइफ में पीस एंड प्रॉस्पेरिटी को वो एस्टेब्लिश कर सके, ठीक है। और इसीलिए उनका मेन मोटिव, मेन एम ये होना चाहिए इस मतलब कि सॉवरेनिटी को लेकर के इसका प्रिंस का या फिर वहाँ का रूलर का जो उस चीज़ को, जो उस पावर को अटेंड किया हुआ है, जो उस पावर को रन कर रहा है। Got it. चलिए फ्रेंड्स हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि और क्या-क्या कॉन्सेप्ट इन्होंने दिया है सॉवरेनिटी के बारे में, ठीक है।
हम लोग को जो Jean bodin का जो कॉन्सेप्ट है सॉवरेनिटी को लेकर के, वो हम लोग को आज भी उसका इन्फ्लुएंस काफ़ी ज़्यादा दिखता है किस पे, पॉलिटिकल थॉट पे, ठीक है। और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है, बहुत ही ज़्यादा ये रेलिवेंस है किस चीज़ के लिए, तो ये मॉडर्न नेशन स्टेट को डेवलप करने के लिए, अपने कॉन्सेप्ट को तैयार करने के लिए ये बहुत ही ज़्यादा रेलिवेंस रखता है। आज के टाइम में भी ये बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है कि आप नोशन ऑफ द स्टेट जो होगा, ठीक है, जो, जो भी स्टेट का एक कंडक्ट होगा उसको सेव करने में, उसको मानने में, उसको बनाने में, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा ये हेल्प करता है। और इसीलिए वो क्या कहते हैं कि जो सॉवरेनिटी होती है वो सुप्रीम अथॉरिटी होती है। अगर मान लीजिए फ्रेंड्स हम लोग इंडिया के पर्सपेक्टिव से बात करना चाहें तो देखिए बाकी सारा काम तो आज़ादी से पहले भी हो रहा था, 1947 से पहले भी हो रहा था, लेकिन रीज़न क्या था, तो हम लोगों को सॉवरेनिटी में ही नहीं मिला हुआ था, ठीक है। हम लोग सारा डिसीजन खुद से नहीं ले सकते थे, लेकिन हम लोग इतना मतलब कि फाइट किए, हम लोग इतना मतलब कि लड़ाई लड़े किस चीज़ के लिए, ताकि हम लोग को सॉवरेनिटी मिले, हम लोग को संप्रभुता मिले, हम लोग अपना डिसीजन खुद ले सकें, चाहे वो इंटरनल हो या एक्सटर्नल हो। आज देखिए इंडिया को भी अपने मतलब कि डिसीजन को लेने के लिए किसी से पूछता है कि जाकर के हम लोग अमेरिका से पूछ लें या ब्रिटेन से पूछ लें, नहीं, वो अपने अकॉर्डिंग डिसीजन लेता है कि हमको क्या करना है। हमें अगर रसिया के साथ दोस्ती रखना है तो हम रखेंगे, अगर हमें ईरान के साथ दोस्ती रखना है तो हम ईरान के साथ दोस्ती रखेंगे, अगर हमको मान लीजिए किसी के साथ दोस्ती नहीं रखना है या उसका सपोर्ट नहीं करना है तो वो हमारा डिसीजन होता है, ना कि किसी और का डिसीजन होता है, ठीक है। वो हमारा डिसीजन होगा, अगर हम लोग चाहेंगे कि हम लोग को ये करना है तो करेंगे, ठीक है। इसीलिए हम लोग को फ्रेंड जो सॉवरेनिटी का कॉन्सेप्ट है जो Jean bodin ने दिया था वो आज भी बहुत ही ज़्यादा रेलेवेंस रखता है। और ये हर एक स्टेट के, मॉडर्न स्टेट के जितना भी है नेशनल स्टेट, उसका जो फॉर्मेशन होता है, उसका जो कंडक्ट होता है, उसे वो सेव करने में बहुत ही ज़्यादा रेलेवेंस अपना बहुत ही ज़्यादा बड़ा रोल प्ले करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग अब ये देखते हैं कि जो Jean bodin है वो स्लेवरी के बारे में क्या कहते हैं, ठीक है, वो दास प्रथा के बारे में वो क्या कहते हैं। तो फ्रेंड देखिए जो Jean bodin है ना वो मतलब ऐसे थिंकर हैं जो कि एबोलिशन ऑफ स्लेवरी के बारे में बात करते थे कि नहीं अब जो स्लेवरी जैसा कुछ होता नहीं है, आप लोग बहुत ही गलत तरीके से बहुत गलत मतलब ट्रीट करते हो स्लेव्स के साथ, ठीक है, जो उसे आप मतलब स्लेवरी का कॉन्सेप्ट बता रहे हो। इसीलिए वो क्या होता है कि वो मतलब बहुत ही ज़्यादा वो इग्नोर करते हैं कि इसको स्लेवरी वाले कॉन्सेप्ट को, ठीक है। हालांकि वो इस बात को मानते हैं कि ये जो स्लेवरी है ये यूनिवर्सल फिनोमिना है कि वो जो स्लेव्स हैं वो एग्जिस्ट करते हैं दुनिया के हर एक कोने में, हर एक पार्ट में एग्जिस्ट करते हैं, कहीं ना कहीं उनका रेलिवेंस होता है, ठीक है। लेकिन इसमें गलत क्या है, तो देखिए जो Jean bodin है ना वो जितने भी एरिस्टोटल का जो ओपिनियन था खास करके स्लेवरी को लेकर के, उसे वो काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज करते हैं, काफ़ी ज़्यादा वो मतलब इसे डिसएग्री करते हैं, ठीक है। खास करके ये बात से कि जो एरिस्टोटल ये बात को कहते हैं कि जो स्लेव होगा वो नेचुरल होगा, ठीक है, वो नेचुरल है और इसीलिए स्लेव बनाना कोई भी गलत नहीं है। आप अगर अपने दास को बना रहे हैं वो आपका पर्सनल प्रॉपर्टी होगा, ये कॉन्सेप्ट किसका था, तो ये एरिस्टोटल का कॉन्सेप्ट था। अगर आप लोगों ने पूरा सीरीज को कंप्लीट किया होगा एरिस्टोटल वाले सीरीज को, तो आप लोगों को ये बात पता होगा कि वो क्या कहते थे कि जो स्लेवरी सिस्टम है वो नेचुरल है, लेकिन इस बात को काफ़ी ज़्यादा अपोज करते हैं, क्रिटिसाइज करते हैं Jean bodin ये कहते हुए कि ये बहुत ही ज़्यादा गलत है कि आप ये कह रहे हो कि जो स्लेवरी है वो नेचुरल है, ठीक है। इसलिए वो क्या कहते हैं कि जो स्लेवरी है वो अपने आप में ही अननेचुरल है, ठीक है, वो बहुत ही गलत है, वो आप इसे गलत तरीके से यूज़ नहीं कर सकते हो कभी भी।
और वो इसके पीछे का आर्गुमेंट क्या देते हैं, तो वो क्या कहते हैं कि देखिए जो स्लेवरी होता है, जो दास होता है ना, उसी वो मतलब किसी भी धर्म उसको अलाउ नहीं करता है कि आप किसी को अपने दास बनाओ, ठीक है। और वो ये भी कहते हैं कि जो लॉ ऑफ गॉड होता है, यानी कि जो भगवान का बनाया हुआ नियम है, वो फॉरबिड करता है, मतलब उसे ये रोकता है। किस लिए? तो किसी भी इंसान को, किसी भी मतलब मैन को आप स्लेव बना रहे हो, ठीक है, अपनी गुडविल के उसके मतलब उसके गुडविल के उसके कंसेंट के अगेंस्ट बना रहे हो, मतलब बिना उससे पूछे कि आप मतलब हमारे स्लेव बनना चाहते भी हो कि नहीं बनना चाहते हो, लेकिन आप उसे बस उसकी कुछ मतलब फिजिकल प्रॉपर्टी के देख करके आप उसके अपना स्लेव बना ले रहे हैं, तो ये बहुत ज़्यादा गलत है और ये लॉ ऑफ गॉड के अगेंस्ट आप लॉ ऑफ गॉड को मतलब कि फॉरबिड कर रहे हैं, उसे आप नकार रहे हैं, ठीक है, और ये बहुत ज़्यादा गलत है, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। Got it? चलिए फ्रेंड्स हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसे कि और क्या-क्या बातें इसमें वो कहते हैं। तो फ्रेंड देखिए जो स्लेवरी का टॉपिक है ना वो काफ़ी ज़्यादा मतलब डिबेटेबल है और ये मतलब टाइम के अकॉर्डिंग ये बहुत ही ज़्यादा डिस्कशन एंड डेलिब्रेशन के साथ साथ डेवलप होते जा रहा है, ठीक है। कब कुछ लोग कहते हैं कि ये मोरल है, कुछ लोग कहते हैं इथिकल है, कुछ लोग कहते हैं सही नहीं है, और इसीलिए क्या होता है कि ये कॉन्सेप्ट हम लोग को टाइम बाय टाइम ये इवॉल्व होते हुए दिख रहा है। हम लोग आगे अगर कोई फिलोसोफर को पढ़ेंगे, जॉन लॉक के बारे में, मॉन्टेस्क्यू के बारे में या अदर जितने भी फिलोसोफर के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, तो हम लोग वहाँ पे देखेंगे कि वो लोग इस चीज़ को और अलग तरीके से डिफाइन करते हैं और अलग तरीके से एड्रेस करते हैं, ठीक है, स्लेव सिस्टम को। तो हम लोग को ये दिखता है कि जो मतलब जो कॉन्सेप्ट है स्लेवरी का, ये बहुत ही ज़्यादा डिस्कस, डिस्कशन एंड मतलब डेलिब्रेशन का टॉपिक है और ये आगे भर आगे भी चलता रहेगा, आगे भी डिस्कशन के साथ इस चीज़ को इवॉल्व होता रहेगा। और फिर इसीलिए फ्रेंड्स हम लोगों को ये भी दिखता है कि जितने भी bodin का आइडिया है स्लेवरी को लेकर के, वो डायरेक्टली हम लोग को ये बताता है कि जो मतलब कि एबोलिशन जो होता है स्लेवरी का वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। कोई भी स्लेव नहीं होना चाहिए, आप किसी को अपने दास नहीं बना सकते हैं उसके will power के अगेंस्ट। अगर वो चाहता है तो आप उसे बना सकते हो, अगर वो चाहता है कि नहीं आपके अंडर वो काम करे, आपकी अंदर वो रहे, ठीक है, तब आप उसे अपने लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आप उसे अपना प्रॉपर्टी मान करके अपनी मतलब जो मन करे वो उसे बना करके आप उसे दास नहीं बना सकते हो अपने लिए, ठीक है, ये बहुत ही ज़्यादा गलत है। तो वही बात होता है फ्रेंड्स कि देखिए आप किसी के एक थिंकर के बात को लेकर के मतलब कि जस्टिफाई नहीं कर सकते, क्योंकि ये उनका पॉइंट ऑफ व्यू है। इसीलिए हम लोग को आगे जितने भी फिलोसोफर या थिंकर को पढ़ेंगे उनके कॉन्सेप्ट भी अलग-अलग मतलब कि आर्गुमेंट देते हैं इसके लिए, और ये सारा टॉपिक क्या होता है कि एग्जामिनेशन का टॉपिक बन जाता है, उस पर जज करने का, डिस्कशन एंड डेलिब्रेशन का टॉपिक बनता है, इसीलिए ये एक डिस्कसेबल टॉपिक है, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और कंक्लूजन के साथ Jean bodin के इस कॉन्सेप्ट आने के सॉवरेनिटी वाले कॉन्सेप्ट को और साथ साथ इस वीडियो को भी हम लोग अब वाइंड अप करते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड देखिए जो Jean bodin का जो मतलब कि पॉइंट ऑफ व्यू है सॉवरेनिटी को लेकर के, वो सिर्फ इतना है कि जो स्टेट होगा वो सुप्रीम होगा, ठीक है, उसके पास individual nature of state authority होगा। जो स्टेट होगा ना सिर्फ इंडिविजुअल के पास ही पावर होगा, उनका जो सॉवरेनिटी का जो नेचर है वो इंडिविजुअल है, ठीक है, वो मोनिस्टिक है, प्लुरलिस्टिक नहीं है, वो मोनिस्टिक है, यानी कि पावर किसी एक के पास होगा, ठीक है। और ये काफ़ी ज़्यादा एसेंशियल भी है। क्यों है एसेंशियल? तो ये स्टेट में स्टेबिलिटी बनाए रखेगा, स्टेट का जितना भी फंक्शन है ना उसको प्रॉपरली रन करेगा, इसीलिए जरूरी भी है, ठीक है। और ये क्या कहते हैं कि जो उनका जो आइडिया है सॉवरेनिटी को लेकर के, ये जो ग्राउंड वर्क है, ठीक है, ये डिस्कशन का टॉपिक है, पॉलिटिकल पावर को लेकर के ये डिस्कशन का टॉपिक है, और इसीलिए आप इस पर कोई भी मतलब कि एग्जैक्ट या मतलब कि कोई भी आप इसे एग्जैक्ट आंसर नहीं दे सकते कि इनका जो कॉन्सेप्ट है वो सही है या गलत है, लेकिन फिर भी ये हम लोगों को मानना पड़ेगा कि जो इनका कॉन्सेप्ट है, ठीक है, वो इनका जो जितने भी कंट्रीब्यूशन है, जो इनका भी इतना जो थ्योरी दिया है इन्होंने थ्योरी मतलब कि एब्सोल्यूट सॉवरेनिटी को लेकर के, वो आज भी मतलब कि बहुत बड़ा रोल प्ले करता है गवर्नमेंट को मतलब कि रन करने में, उनका जो नोशन है उसको सेव करने में, ठीक है। और ये आज से नहीं बल्कि उनके दशक से ही इसे फॉलो किया जा रहा है और आने वाले सेंचुरीज तक भी इसे फॉलो किया जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छे तरीके से समझ में आ गया हो, ठीक है। फिर भी अगर आपके मन में थोड़ा सा भी कंफ्यूजन हो, कुछ भी मतलब डाउट लग रहा हो, तो आप उसे बेझिझक कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं, मैं उसका सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। Got it. तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया हो। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आने वाले सारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, thank you, bye bye.